आज का word है Exactly. Exactly का आप एडवर्ब या क्रिया विशेषण के रूप में यूज कर सकते हैं। Exactly के दो मीनिंग होते हैं। पहला मतलब है used when emphasizing that something is no more and no less than a number or amount or is completely correct in every detail. Exactly शब्द का उपयोग तब किया जाता है जब इस बात पर जोर दिया जाता है कि कोई चीज किसी संख्या या राशि से अधिक या कम नहीं है या हर तरीके में पूरी तरह से सही है। वही इसका दूसरा मीनिंग है used as a reply to show that you think what someone has said is completely correct or true. Exactly word का यूज किसी को जवाब देने के लिए किया जाता है, खासकर तब जब आपको लगता है कि किसी ने जो कहा है वह पूरी तरह से सही या सच है। तो आइए sentence examples with the word exactly देख लेते हैं। It's exactly half past five. It's exactly half past five. ठीक साढ़े पांच बजे हैं। Tell us exactly what happened and don't prevaricate. Tell us exactly what happened and don't prevaricate. हमें ठीक ठीक बताएं कि क्या हुआ और टाल मटोल न करें। The doctor's instructions must be fulfilled exactly. The doctor's instructions must be fulfilled exactly. Doctor के निर्देशों का बिल्कुल सही से पालन किया जाना चाहिए। So you think we should sell the house? Exactly. So you think we should sell the house? Exactly. तो आपको लगता है कि हमें घर बेच देना चाहिए? बिल्कुल। तो आइए अब देखते हैं Exactly के Synonyms या समानार्थी शब्द क्या है। प्रिसाइसली, एकदम सही। जस्ट, अभी अभी। राइट, सही। एब्सोल्युटली, बिल्कुल सही। वही Exactly के Antonyms या विलोम शब्द है इनएग्जैक्टली, अचूक रूप से। तो जहां एक ओर Exactly का मतलब होता है किसी चीज का व्यवस्थित होना या विधिपूर्वक किसी काम को करना, वहीं उसके ऑपोजिट या विलोम शब्द है इनएग्जैक्टली, अचूक रूप से, पार्शली, आंशिक रूप से, फॉल्सली, मिथ्या, वेगली, अस्पष्ट रूप से। तो सिंपल शब्दों में Exactly का मतलब होता है वास्तव में, सही में, अचूक, यथार्थतः, ठीक ठीक। अब आपकी बारी, नीचे कमेंट में आप Exactly शब्द से सेंटेंस बनाकर बताएं। Thank you for watching this video. Meet you next time.